क्या कोरोना वाइरस वर्ल्ड वार से भी जादा घातक है? दोस्तों हमने आपने सबने अपनी किताबों में पहले विश्वद और दूसरे विश्वद के बारे में पढ़ा होगा और हमने इसके बारे में सुना भी होगा लेकिन आज हम आपको एक ऐसी बात पताने जा रहे हैं जो शायद ही आपने कभी पढ़ी और सुनी होगी वो कुछ और नहीं बलकि दुनिया में तबाही मचाने वाले कोरोना वाइरस के बारे में है जी हाँ दोस्तों जिस तरह प्रथम और दुद्धी विश्युद ने हर जगह तबाही मचाई थी पूरी दुनिया की एकॉनमी अस्त्वेस्थ हो गई थी हर जगह लाशों के धेर लगे पड़े थे उसी तरह का नजारा आज हम एक बाफिर से देख रहे हैं बस दोस्तों फर्क इतना है कि आज लड़ाई बंदू को और बमों से नहीं बलकि अस्पतालों में और अपने अपने घरों में बैठकर लड़ी जा रही है दोस्तों आज करें वीडियो अंते तक जरूर देखिएगा जिससे देखने के बाद आप पूरी तरह से हिल जाएंगे आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को हिलाना मत भूलें ऐसा करने से आप पर किर्पा आनी शिरू हो जाएगी चलिए बढ़ते हैं आगे अपने इस वीडियो में दोस्तों आज करोना वाइरस पूरी दुनिया में अपनी पैर पसार कर बैठ चुका है और दूर दूर तक इसके रुकने के कोई आसार नहीं दिखाई दे रहे हैं यह रोज अकेले हमारे भारत में लगभग 2-3 लाख लोगों को अपनी चपेट में ले रहा है और यहां कड़ा धीरे धीरे बढ़ता ही जा रहा है ऐसे में दोस्तों अगर हम पहले और दूसरे विश्युद की बात करें तो जहां पहले विश्युद में 20 मिलियन यानी की लगभग 2 करोड लोग मारे गए थे और इतनी भारी तबाही मची थी जिसका कोई अंदाजा ही नहीं है क्यूंकि दोस्तों उस समय जब प्रथम विश्युद हुआ था तब तो दुनिया भर में उतनी जादा आबादी नहीं थी और जो 2 करोड लोग मारे गए थे वो साल 1914 से लेकर 1918 की बीच मारे गए थे यानी की 2 करोड लोग को मरने में 4 साल का वक्त लगा था उसी में अगर हम दूसरे विश्युद की बात करें तो दोस्तों पहले विश्युद से जादा तबाही मचाई थी दूसरे विश्युद ने जिसमें 75 मिलियन लोग मारे गए थे यानी की दूती विश्युद में सन 1949 से लेकर 1945 तक लगभग साढ़े साथ करोड लोग मारे उसका आप और हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते लाशों के धेर जगय जगय पर मौजूद थे हर जगय खून ही खून दिखाई दे रहा था लेकिन दोस्तों अगर हम अभी के हालातों पर नज़र डालें तो जहां पर विश्युद पहले और दूसरे में 4 और 5 साल में वाइरस से दुनिया भर में लग भग 32 लाग से जादा लोग मारे जा चुके हैं और ये आंकड़ा दोगनी तेजी से बढ़ रहा है वहीं अगर इस खतरनाक वाइरस से संक्रमित लोगों की बात की जाए 15 करोड़ से जादा लोग इस वाइरस से संक्रमित हैं जो कभी भी 16 क करोड़ के आंकड़े पर पहुंच सकते हैं ऐसे में दोस्तों आप खुद ही सूचिए कि करोणा वाइरस वर्ल्ड वार से किस तरह से कम है बलकि हम तो ये कहेंगे कि ये वर्ल्ड वार वन और टू को भी पीछे छोड़ सकता है क्यूंकि जिस हिसाब से आंकड़े दिन प्र श्वानी में कहा था कि वर्ल्ड वार थ्री बंदूक और हत्यारों से नहीं लड़ा जाएगा और आज उनकी ये बात सच होती हुई नजर आ रही है क्यूंकि ना यहां पर बंदूक इस्तिमाल हो रही है और ना ही हत्यार लेकिन फिर भी लाशों पर लाशें गिरती जा रह है वहीं पूरी दुनिया की निगाहें आज भारत पर टिकी हुई है जिसकी सबसे बड़ी वज़य यह है कि आज हमारे देश में जादा आबादी है उतनी ही कम मेडिकल फैसिलीटीज हैं अगर आज हम अपने देश में मेडिकल फैसिलीज की बात करें हर सत्रा सो लोगों मे हमारे देश में केवल एक बैड मौझूद है वहीं अगर देश में डॉक्टर्स की बात की जाए तो हर 10,000 व्यक्ति पर 7 डॉक्टर मौझूद है और हमारे देश में इसी medical facility ना होनी की वज़े से हर रोज हजारों लोग बेमौत मारे जा रहे हैं दोस्तों आप खुद ही सूझें कि कितने दुरभागे की बात है कि आज लोग किसी और चीज़ से नहीं बलके हवा ना मिलने के कारण मर रहे हैं ये वाइरस शरीर में कुछ नहीं करता सिर्फ और सिर्फ ऑक्सियन लेवल घटा देता है जिसके बाद जिस प्राकृतिक हवा को छोड़ कर हम इंसान बिल्लिंग बनाने में लगे थे आज उसी हवा के लिए लोग मारे मारे फिर रहे हैं दूसरे देशों से हमारे भारत को आक्सियन लेनी पड़ रही है एक वक्त था जब हमने 6-7 महीना पहले इस खतरनाक वाइरस से जंग जीती थी लेकिन हमारे देश की जनता और यहां पर लाखों करोणों लोग को एकठा करके रैली करने वाले नेताओं ने सब को चौपट करके रख दिया जिसके वजे से हमें आज के समय में करोणा वाइरस की ये दूसरी लहर देखने को मिल रही है जो कि इतनी खतरनाक है कि हर सकेंड लोग को अपनी चपेट में लेकर मौत के आगोश में पहुचा दे रही है हालात इतने बत्तर हो चुके हैं कि शमसान घाट तक में करोणा वाइरस से मरने वाले लोगों को जलाने तक की जगए नहीं बची है तो में तो ये हाल हैं कि एक किला शुक्ती नहीं और दूसरे मौत के कगार पर आकर खड़ा हो जाता है कितने ही बच्चे अनात हो गए यहां पर इस कुरोणा वाइरस ने हमारे देश की बड़ी-बड़ी हस्तियों को भी हमसे छीन लिया है हाँ आप कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो ये सोचेंगे कि हम वैक्सीन लगा लेंगे तो पूरी तरह से स्वस्थ हो जाएंगे हम आपको बता दें कि वैक्सीन लगानी की वज़े से कई लोग मौत के आगोश में जा चुके हैं पर इसकी वज़े से आपको ये नहीं कहेंगे हम कि आपको वैक्सीन नहीं लगानी चाहिए पर हम आपसे ये जरूर कहेंगे कि वैक्सिन लगवाने से पहले सभी तरह की सावधानी परतनी बहुत जरूरी है वरना एक हल्की सी चूप भी आपको दूसरा मौका नहीं देगी वरना तो आपको पताई है कि शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जिसका कोई करीब ही इस वाइरस से आज ना मर रहा हो कितनों के तो घर ऐसे ही उजड़ गए अब इसके पीछे किसको गनागा ठहराय जाए आज का मुद्दा ये नहीं है आज का मुद्दा ये है कि हम कैसे खुद को सुरक्षित रखें जहां इस मुश्किल घड़ी में अपने आपको और अपने दोस्तों परिवार वालों को सुरक्षित रखना ही हमारी प्राथ मिक्ता होनी चाहिए इसलिए जितना हो सके उतना घर पर रहें आप नमक रोटी खाकर आप अपना गुजारा कर सकते हैं लेकिन अगर इंसान ही नहीं रहेगा तो उसके बिना कैसे गुजारा करेंगे इस ख्याल को दिमाग में बिठाएं और पूरी साथ धानी रखें क्योंकि आने वाला समय कब कौन सा तूफान लेकर आ जाएगा किसी को नहीं पता और अंत में हम आप से कुछ ऐसी बाते कहना चाहते हैं जो आपको इस परिशानी भरी परिस्तिती में एक उम्मीद देगी और वो है डार्विन थीरी और सर्वाइवल आफ ता फिटेस्ट जिसका अगर साफ शब्दों में मतलब बताया जाए तो वही इनसान इन खराब परिस्तितियों में अपने आपको जीवित रखवाएगा जो इन परिस्तितियों के हिसाब से अपने आपको ढाल लेगा जैसा कि ये समय हमें परिस्तितियों के हिसाब से खुद को फिट रखना है जिसमें हमें सबसे ज़ादा जरूरी है कि ज़ादा से ज़ादा सावधानी रखें और अपने घरों में बैठ कर अपनी जीवन शैली को चलानी की कोशिश करें और अगर जो इंसान ये करने में हार गया वो जिन्दगी से कब हार जाएगा उसको खुद भी नहीं पता दोस्तों आज के लिए बस इतना ही तब तक जै हिंद जै भारत देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों आपको स्क्रीन पर दो और वीडियो दिखाई दे रही है जिससे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें